अदूर्ल है स्पुलिष फाइट क्या है कि जहां पर हम कंपारिजन जो है वो possibly कर सकते हैं ठीक है अब यह जो है comparison यह हम अपने strength weakness opportunity या threats के लिए जो हैं देखते हैं अब हम advantages की बात करेंगे यह जो है facilitate करता है inter firm और inter period comparisons inter firm means जो हमारी firms होती है हम अपनी firm को ही जो है क्या करते हैं comparison करने में possible होते हैं जैसे कि हमने बात की कि हमने अपने पीछले चार सालों के profits देखने हैं तो यह है inter firm जो है facilities हमें देखने को मिलती हैं और इसमें और inter period comparisons जो हैं वो हमें देखने के लिए मिलते हैं यह जो है हमें highlight करता है कि जो trends हैं हमारी different accounting variables में क्या है और यह जो है performance के related क्या है efficiency के related क्या है या financial position के related जो है वो क्या है ठीक है next यह हमने help करता है कि हमने identify करनी है weakness किसमें जो कि operating efficiency है financial conditions है और यह जो है appropriate हमें remedier action जो है वो देती है कि क्या-क्या remedies जो है वो हमें देखने को मिलती है ठीक है इसमें जो है inter firm या inter period comparisons हमें देखने को मिलते हैं हमें different accounting के variables की हमने performance में कितने changes लेके आए है efficiency में हमने कितने changes किये हैं या कितने हमने financial position में जो हैं changes किये हैं वो हमें पता चलता है यह हमें अपनी weakness को जो कि हमारी operating है जब हम operational efficiency में कहां पर जो हैं हम week बढ़ रहे हैं कौन से financial conditions हमारी week है और हमें कौन से ऐसे actions लेने चाहिए जिसके कारण हम उने correct कर सके ठीक है next अगर जो हम disadvantages की बात करते हैं या de-merits की बात करते हैं comparative statements की तो वो क्या है कि बहुत ही ज़ादा frequent change जो है वो हमारे accounting principles में convention में, methods में या policies में जो है हमें देखने को मिलता है तो इस वज़से हम inter-period comparison जो हैं वो बहुत difficulties के साथ जो हैं वो करते हैं कई बात difference जो है वो हमारी age में size में lack of uniformity में accounting policies में या practices में देखने को मिलता है और इसमें firm जो हैं वो इन बहुत ही ज़ादा inter-firm comparisons जो हैं वो बहुत ही मुश्किल से ले कर आते हैं क्योंकि जैसे age, size जो है uniformity, accounting policies practices जो हैं ये लग-लग होते हैं अब यहाँ पर देखिए एक हमें दिया गया है comparative income statement ठीक है इसमें देखो हमें particulars दिये गए हैं value दी गई है then c y का मतलब है current year p y का मतलब है previous year absolute और percentage change जो है वो हमने लेके आना है net sales जो थी वो देखिए 120 की थी और previous year में ये 100 की थी याने की 20 से increase हुई है तो इसमें जो है plus 20 हमने absolute change जो है वो किया है then less cost of goods तो इसमें क्या है 40 minus 30 ठीक है तो ये कितना हो गया plus 10 gross profit आपका current year में 80 है previous में 70 था तो यहाँ पे plus 10 operating जो था वो 40 था और last year जो था 25 था तो 15 अब ये देखिए operating profit जो है वो आपका अभी कम है पिछले year जादा था तो ये चल गया minus में less interest interest दोनों ही years में same था तो इसमें कितनी आगी zero value आगी ठीक है earning before tax show था वो कितना था first year में 30 था और हमारे previous में 35 था यानि कि minus में चल गया less tax 3% से increase हुआ है तो ये plus में चल गया earning after tax show थी वो क्या थी 2 से कम हुई है यानि कि 18 थी और क्या है 20 है तो ये कितने में चल गया minus less preference share dividend ठीक है दोनों सेम है तो zero earning available to equity shareholder कितनी है पिछली ये ज़्यादा थी इस year कम है तो कितना आ गया minus 2 अब जो हमने percentage change निकालना है वो हमने कैसे निकालना है देखिए हमारे पास यो है absolute change divided by previous year into 100 20 divided by 100 into 100 ठीक है तो हमारे पास देखो 100 से 100 कट गया कितना बचा 20 next जो है कैसे आएगा absolute change कितना है 10 divided by previous year 30 into 100 तो हमारे पास जो है 33.3 आ गया same 10 divided by 70 into 100 हमारे पास आ गया 14.3 तो हमारे जो formula है ठीक है वो कै कैसे है absolute change divided by previous year into 100 तो हमारे पास ये जो statement है ये आ जाएगी प्लीज इसको solve करके खुद अपने हाथ से जो कि आपको formula बताया है percentage change आपने कैसे निकालना है absolute में आपने current year और previous year को minus कर देना है तो आपके पास absolute change आ जाएगा और percentage change निकालने का जो formula है वो है आपका जो है absolute change divided by previous year into 100 आपके पास जो है सारी amount आ जाएगी ठीक है आज के लिए बचे इतना ही कोई भी problem है पूछ सकते हैं प्लीज इसम को solve करके मुझे send करिए थैंक यू क्लास